Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय current feeling, इस समय current energies आपके पर्सन की क्या है, डियर गाइस टैरो कार्ड में देखेंगे। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए, ताकि जब भी मैं tarot card reading करूँ मेरी tarot card reading का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए सक्सेसफुली। तो स्टार्ट कर लेते हैं। जनरल भी है ये रीडिंग, तो सभी लोग देख सकते हैं क्योंकि जनरल रीडिंग है एंड टाइमलेस है, तो टाइम बाउंडेशन कोई भी नहीं है। तो अभी देखते हैं आपके पर्सन का हाल आपके लिए क्या है और उनके दिल में, उनके दिमाग में आपको लेकर क्या चल रहा है, उनकी फीलिंग्स, उनकी एनर्जी आपके लिए क्या है इस समय पर। कैसा फील कर रहे हैं आपके पर्सन, क्या आपको मिस कर रहे हैं या आपको याद कर रहे हैं, क्या हो रहा है उनकी उनकी फीलिंग्स, उनकी एनर्जीज में। ओके ओके आपके पर्सन क्या बात हो गई, कुछ झगड़ा हो गया क्या आज उनका थर्ड पार्टी से? भाई एनर्जीज यहाँ पर ऐसी आ रही है, लग रहा है। ओके, आपके पर्सन का यहाँ पर जो मैं एनर्जीज देख रही हूँ ना, उसके अकॉर्डिंग आपके पर्सन का यहाँ पर ना आज बहुत ज़्यादा मूड ख़राब दिखाई दे रहा है। इस एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इस समय पर मूड ख़राब हो रहा है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो रही है एंड मिस कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा आपको। ट्रैवलिंग का कार्ड आ रहा हुआ है, आ रहा है, तो कहीं ना कहीं एनर्जीज बन रही हैं कि आपके पर्सन आ, सोच रहे हैं कि वो आपको, उन्होंने आपसे तो मूव ऑन कर लिया और थर्ड पार्टी से, मतलब कहीं ना कहीं कोई थर्ड पर्सन है जिसकी वजह से वो आपसे दूर हो गए। तो यहाँ पर आज की एनर्जी के अकॉर्डिंग, टैरो कार्ड के अकॉर्डिंग आपके पर्सन इस समय पर बहुत ज़्यादा नाराज़ है। ऐसा लग रहा है टैरो कार्ड को देखकर कि आपके पर्सन और थर्ड पार्टी में आज झगड़े हो गए, दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा हो गए और आज फिर दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा कहा सुनी हुई है। ये चीज़ यहाँ दिखाई दे रही है। आपके पर्सन इस समय आपको मिस कर रहे हैं। फ्रेंडलीनेस का कार्ड आया हुआ है और ये फ्रेंडलीनेस का कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि उन्हें आपका प्यार याद आ रहा है। आपने आ, कुछ उनको एडवाइस भी दी थी, कुछ आपने उनको बोला भी था, गुस्से में बोला हो चाहे कैसे भी बोला हो, लेकिन उन्होंने आपसे बोला, आपने उनको बोला था कि आप वो गलत कर रहे हैं, मतलब थर्ड पर्सन को बहुत ज़्यादा सर चढ़ाकर या उसकी बातों, गलत बात को भी मानकर वो बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हैं और कहीं ना कहीं आपने ये सारी चीज़ें उनको बोली थी। अभी जो एनर्जीज़ मुझे यहाँ पर आ रही है, आपके पार्टनर बहुत अधिक मात्रा में आपको मिस कर रहे हैं, आपकी बातों को बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं और उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो मतलब कहीं ना कहीं अब उनको, क्योंकि ट्रैवलिंग का कार्ड भी है, तो ये कार्ड किस लिए आया है, ये कार्ड इसलिए आया है कि आपके पर्सन आपकी लाइफ में दोबारा से रिटर्न होना चाहते हैं। ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है।
ट्रैवलिंग का, या, यानी कि दो चीज़ें यहाँ पर ट्रैवलिंग का कार्ड बता रहे हैं। तो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप अगर आपका है तो फिर वो कहीं ना कहीं दूर आपसे मिलना मिलने आ, आ सकते हैं या फिर आपके पास लौट आना चाहते हैं। मान लीजिए आप किसी दूस एक दूसरे से दूर रहते हो, किलोमीटर लाइक बहुत ज़्यादा दूर, प्लेस चेंज हो आपके, कंट्रीज़ चेंज हो सकती हैं आपकी सिट, और ये भी हो सकता है कि आप एक जगह पर एक प्लेस पर रहते हो लेकिन आ, वो उनकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग वो अब आपके पास लौट आना चाहते हैं, इसलिए भी ये कार्ड हो सकता है कि आया हो। लेकिन आज उनके और थर्ड पार्टी के बीच में बहुत ज़्यादा कहा सुनी हुई है एंड आपके पर्सन को आपकी कही हुई जितनी भी बातें थी, क्योंकि I am sure tarot card को देखकर लग रहा है आपने उनको कहीं ना कहीं इंडिकेट किया था, उनको बताया था कि वो गलत रास्ते पर चल रहे हैं और वो आपके साथ मूव ऑन कर कर एक दिन पछताएंगे इस रिश्ते को तोड़कर। डेफिनेटली आपने बोला होगा, क्योंकि यहाँ ऐसी एनर्जीज बन रही है कि बहुत ज़्यादा पछताने की और गिल्ट इतना ज़्यादा हो रहा है आपके पर्सन को। गिल्ट इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने आपसे तो ब्रेकअप कर लिया और जिससे ब्रेकअप करना चाहिए था, जिसकी बात को सुना सुना करना चाहिए था, उन्होंने उसी की बात को माना। और आज जब उन्हें हर चीज़ में एडजस्टमेंट करने के बाद भी कहीं ना कहीं परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा परेशान दिख रहे हैं आपके पर्सन और आपको बहुत आ, आपके लिए जो सोच थी उनकी वो पॉजिटिव हो चुकी है। इस टाइम पर फ्रेंडलीनेस का कार्ड आया हुआ है उनकी साइड से, आपके लिए एक बहुत बड़ी बात है, बहुत ज़्यादा बड़ी बात है कि वो आपको लेकर अब बहुत ज़्यादा, मतलब एक होता है ना कि पछताते हैं। कब पछताना होता है? जब अति हो जाती है। आप आपके प्यार को उन्होंने नहीं समझा और आपके प्यार को छोड़कर दूसरे की बातों में आकर इमोशनली या कंट्रोलिंग जैसे भी किया, रिलेशनशिप आपका ब्रेक कर दिया। आज आपके लिए तो उनकी सोच बहुत चेंज हो गई है, बड़ी अच्छी सोच हो गई है, फ्रेंडलीनेस का कार्ड आया हुआ है। लेकिन ये जो कार्ड है, ये कार्ड यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है कि आपके पर्सन अब उस थर्ड पार्टी के रिश्ते को ब्रेक कर देना चाहते हैं, तोड़ देना चाहते हैं, उनके रिलेशनशिप को रोज़ रोज़ के झगड़ों से वो परेशान हो चुके हैं। ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। आपकी आपकी कार्ड्स भी देखती हूँ मैं, आपकी क्या एनर्जीज है और आपने आपका पास्ट क्या था इनके साथ, प्रेजेंट क्या है एंड फ्यूचर क्या होगा, आपके कार्ड्स को भी देखती हूँ। ओके, देखो भाई, आपके कार्ड से मेरे को ना आपकी जो एनर्जीज दिख रही है, आप इस एनर्जी से बहुत ज़्यादा परेशान, फ्रस्ट्रेट दिख रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है। मतलब कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में, जैसे मैं आपका फर्स्ट कार्ड देख रही हूँ एंड यहाँ पर लास्ट कार्ड है, तो लास्ट कार्ड को मैं बाद में जो है वो आपको रीड करके बताऊंगी इस कार्ड को। लेकिन यहाँ पर जैसे जो कार्ड दिख रहे हैं ना पास्ट का, तो एक अच्छे खासे रिलेशनशिप को आपने, मतलब आपका रिलेशनशिप I think बहुत ज़्यादा खूबसूरत था आपके पार्टनर के साथ, जो कि यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है। लेकिन कंट्रोल की वजह से आई थिंक आपके रिलेशनशिप में कंट्रोलिंग एनर्जीज आ रही है। मतलब आपके कार्ड से आपके पार्टनर के बारे में पता चल रहा है कि उनको कोई कंट्रोल कर रहा था, इसलिए उन्होंने आपके रिलेशनशिप को ब्रेक कर दिया, ब्रेकअप कर दिया। उनकी फैमिली अभी भी कंट्रोल कर रही है, आपके पार्टनर की फैमिली अभी भी कंट्रोल कर रही है आपके पर्सन को। आपके पर्सन, यहाँ पर जो कार्ड आया हुआ है आपके टैरो कार्ड की एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग, आपके पर्सन आज भी आपके पास आना चाहते हैं। ये कार्ड आप देखेंगे तो खुद ब खुद समझ जाएंगे कि एनर्जीज़ क्या हो रही है। मतलब कहीं ना कहीं आपके पर्सन ने जो भी रिश्ता आपसे बोला था, वो निभाने का वादा किया था, वो आपके रिश्ते को निभाना चाहते हैं। मतलब फीलिंग्स उनकी हैं आपको लेकर कि वो नहीं तोड़ना चाहते आपके प्यार को, आपके रिश्ते को, आपके साथ अपने फ्यूचर को बिताना चाहते हैं, मैरिज करना चाहते हैं और ज़िंदगी भर साथ रहना चाहते हैं। ठीक है, ये चीज़ आप लोगों के बीच में दिखाई दे रही है। लेकिन कंट्रोल का कार्ड साथ में है और कंट्रोल का कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया जा रहा है, इमोशनली भी बर्डन बहुत है और इस बर्डन में वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, बहुत ही ज़्यादा। और इतना ज़्यादा इन चीज़ों में स्ट्रेस में वो है कि मतलब पूरी तरीके से यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स एंड झगड़े यहाँ पर आपने देखा टैरो कार्ड में कि कहीं ना कहीं उनको बहुत ज़्यादा मतलब इन चीज़ों से परेशानी हो रही है कि उनकी बात को समझ नहीं रहा है कोई, अंडरस्टैंड नहीं कर रहा है, उनकी फीलिंग्स आपके लिए बहुत लविंग है। तो ये कंट्रोलिंग एनर्जीज़ यहाँ पर इस चीज़ को बता रही है। सेलिब्रेशन का कार्ड जो लास्ट में आप देख रहे हो, सेलिब्रेशन का कार्ड क्यों आ गया भाई? सेलिब्रेशन का कार्ड इसलिए आया है क्योंकि मैंने आपका पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर दोनों चीज़ों को मैंने, तीनों चीज़ों को मैंने देखा। मतलब आपके लिए मैंने जो कार्ड लिए, पास्ट के लिए, प्रेजेंट के लिए, प्रेजेंट में कंट्रोलिंग एनर्जीज है, पार्टनर आना चाहते हैं बट यहाँ पर रोका जा रहा है उनको, ये चीज़ आपके साथ हो रही होगी अगर एनर्जीज कनेक्ट हो रही है, क्योंकि जनरल रीडिंग है ये। देन सेलिब्रेशन, सेलिब्रेशन का कार्ड क्यों आया है? सेलिब्रेशन का कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि आप लोगों के बीच में चेंजेस, चेंज आएगा, बहुत बड़ा चेंज आएगा, जिसमें आपका रिश्ता ऑलमोस्ट टूट कर भी जुड़ जाएगा। ये एक बहुत बड़ी बात है। किसी भी रिलेशनशिप में अगर ब्रेकअप हो जाए देन उसके बाद भी आपका पार्टनर आपकी तरफ लौट आना, लौट आए क्योंकि वो चाहता है। ये कार्ड हमें इस चीज़ को बता रहा है, किस चीज़ को बता रहा है कि वो कंप्लीट करना चाहते हैं आपके अपने रिश्ते को, अधूरा नहीं छोड़ना चाहते, क्योंकि कहीं ना कहीं अभी अधूरा है ना। यहाँ पर आप देख रहे होगे अधूरापन है आपके रिश्ते में, मतलब लाइक बीच से छोड़कर जब चला जाता है कोई भी चीज़, कोई भी इंसान, तो वो अधूरी हो जाती है। लेकिन क्या वो उस चीज़ को पूरा करना चाहते हैं, क्या वो आपके साथ फ्यूचर चाहते हैं? तो कार्ड क्या बोल रहे हैं, यस डेफिनेटली कंट्रोलिंग एनर्जीज है, बट वो चाहते हैं क्योंकि वो आपसे प्यार करते हैं, उनकी फीलिंग्स आपके लिए प्योर है। तो कंप्लीशन का कार्ड हमें ये बता रहा है। इसके साथ ही कंट्रोल का कार्ड आया हुआ है जो कि काफ़ी ज़्यादा कंट्रोलिंग एनर्जीज को बता रहा है। वो उपाय करेंगे तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। सेलिब्रेशन का कार्ड है, लाइक फ्यूचर का कार्ड यहाँ पर इंडिकेट हो रहा है कि आपके पार्टनर के साथ आपका जो रियूनियन है वो बहुत जल्द होगा और आपके पार्टनर के साथ आपका रिलेशनशिप कंप्लीट होगा। मतलब जो भी चीज़ें अटकी हैं, स्टक हो रही हैं, वो सारी चीज़ें आपकी फ्यूचर में पूरी तरीके से फ्लो में जाएंगी एंड आप लोग के बीच में एक अच्छी पॉजिटिव एनर्जीज होगी, फ्यूचर आपका साथ होगा। तो फ्यूचर की एनर्जीज यहाँ पर आ रही है, फ्यूचर वेज कि हाँ फ्यूचर में ऐसे चेंजेस आएंगे, बड़े चेंजेस आएंगे। और यहाँ पर जो थर्ड पार्टी और आपके पर्सन के कार्ड के अकॉर्डिंग जो झगड़े और जो आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं वो हमें इसी चीज़ को लगातार बता रहे हैं कि रोज़ रोज़ के झगड़े हो रहे हैं आपके पर्सन और थर्ड पार्टी के बीच में। तो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं आपके पर्सन थर्ड पार्टी से और उनकी इस तरह की एनर्जी से। तो आपके पार्टनर जो हैं वो कहीं ना कहीं रिश्ता जो है वो ब्रेक करना चाहते हैं थर्ड पर्सन से एंड आ, उनके कंट्रोल से, क्योंकि वो परेशान आ चुके हैं, है ना। और आज जो झगड़ा हुआ है आपके पार्टनर के साथ वो कहीं ना कहीं इन्हीं सब चीज़ों पर हुआ है, क्योंकि हो सकता है एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग मैं दो कार्ड आपके पर्सन की साइड से भी ले ही लेती हूँ ताकि ओके ओके देख रहे हैं आप खुद ब खुद कार्ड आ रहे हैं, इतनी आज पॉजिटिव एनर्जीज हो रही है। देखो भाई तीन कार्ड आए हैं, मैं रखना क्या है, मैं हाथ ही में ले लेती हूँ उन तीन कार्ड को। देखो आज की जो एनर्जीज हो रही है कि आपके और आपके पर्सन, आपके पर्सन और थर्ड पार्टी के बीच में झगड़े और आर्ग्यूमेंट्स हुए, तो उसके जो रीज़न आए हैं निकल कर वो क्यों हुए मैं आपको बता देती हूँ। देखो आपके पर्सन, एक तो पहली चीज़ है कि आपके पर्सन आपके पास्ट को नहीं भुला पा रहे हैं, ठीक है। मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ आप समझ ले चीज़ को, अगर कार्ड आए हुए तो। तो यहाँ पर पास्ट को नहीं भुला पा रहे हैं। आप इस कार्ड को देखो एंड इस कार्ड में क्या एनर्जीज है कि उन्होंने आपको बोल दिया कि मैं तुमसे मूव ऑन कर रहा हूँ या मैं मूव ऑन कर रही हूँ। मेल या फीमेल कोई भी पार्टनर हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन जब भुलाने की बात आई आपको तो भुला नहीं पा रहे हैं, भुला नहीं पा रहे हैं, बिल्कुल भी भुला नहीं पा रहे, कोशिश करने के बाद भी नहीं भुला पा रहे हैं, क्योंकि फीलिंग्स जब ट्रू होती हैं और बहुत ज़्यादा हम किसी को दिल से प्यार करते हैं, दिल से अटैचमेंट होता है, तब ऐसा होता है आमतौर पर कि भूले से भी इंसान नहीं भूलता है। तो ये चीज़ यहाँ पर हो रही है। तो अभी ये कार्ड हम यहाँ रख देते हैं और इस कार्ड पर आते हैं। तो ये कार्ड क्या कह रहा है, शेयरिंग। भाई वो आपसे शेयर करना चाहते हैं अपनी फीलिंग्स, ठीक है। वो कहना चाहते हैं आपसे जो भी कुछ कहना चाहते हो, आपसे अपना प्यार बताना चाह रहे हो, आपसे कुछ और कहना चाह रहे हो, लाइक कुछ तो कहना चाह रहे होंगे ना। और इसी चीज़ के लिए वो आपको अनब्लॉक करके या आपसे मिलकर अपनी बात को शेयर करना चाहते थे या चाहते हैं, ठीक है। तो इसी बीच में हो सकता है कि आज की जो थर्ड पर्सन के साथ जो झगड़ा हो गया, आर्ग्यूमेंट्स हो गई, वो कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी जान लिया होगा थर्ड पर्सन ने कि उनका फोकस आपकी तरफ हो रहा है अगेन, या उनका आपके पर्सन का मन हो रहा है आपसे बात करने का। वो कुछ ना कुछ ऐसी बातें हैं जो वो आपसे कहना चाहते हैं, दिल से कहना चाहते हैं और कहेंगे। तीनों कार्ड ही मैंने आपको आई होप सो मैं समझा पाई हूँ टैरो कार्ड इस चीज़ को। तो यहाँ पर तीनों कार्ड ही यहाँ पर ये कह रहे हैं और यहाँ पर देख रहे हो द आउटसाइडर कार्ड, यहाँ पर ये कार्ड क्या कह रहा है भाई, ये कह रहा है कि जो ब्लॉकेजेस हैं आपके बीच में उन्होंने ब्लॉक किया है और कांटेक्ट ख़त्म कर दिया ना, तो आज की स्थिति के अकॉर्डिंग आज वो आपसे बात करना चाहते हैं, चाहते थे और आपसे बोलना भी चाहते थे अनब्लॉक करके, लेकिन थर्ड पर्सन का कंट्रोल बहुत ज़्यादा हावी हो गया और वो जो एनर्जीज थी वो कहीं ना कहीं स्ट्रक हो गई और आपके पर्सन जो है वो एनर्जीज आ रही है कि मतलब वो आपको भुला नहीं पा रहे, उनकी फीलिंग्स ट्रू हैं। थर्ड पर्सन के साथ झगड़े इसलिए भी हो रहे हैं टैरो कार्ड के अकॉर्डिंग क्योंकि कहीं ना कहीं आ, आपके पार्टनर जो है वो थर्ड पार्टी से अब रिश्ता ब्रेक करेंगे और उनका जो कंट्रोल है थर्ड पर्सन का उसको वो नहीं चाहते हैं। तो आप कितना रेजोनेट कर रही है प्लीज़ बताइएगा, क्योंकि जनरल है रीडिंग, सबके साथ रेजोनेट नहीं करेगी, जिसके साथ करे सिर्फ वही देखे। एंड फ्यूचर में आपका रिश्ता बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहा है, मतलब कहीं ना कहीं थर्ड पर्सन से रिश्ता तोड़कर सेलिब्रेशन की एनर्जीज बन रही है। तो आप लोग का रिश्ता कंप्लीट हो रहा है, आप लोग के बीच में प्यार आपका जो है वो कनेक्ट कर पा रहा होगा। फर्स्ट कार्ड इज़ ट्रैवलिंग, आप देख रहे हो, एंड ट्रैवलिंग का कार्ड यहाँ पर इसी चीज़ को शो कर रहा है कि पार्टनर जो है वो वापस आपकी ज़िंदगी में अगेन जो है आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहे हैं। तो ये है ट्रैवलिंग का कार्ड। अब इसमें एज डिफरेंस हो सकता है आपका और लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, आप कपल हो सकते हो, है ना, आप लव रिलेशनशिप में हो सकते हो, आप फ्रेंड्स फैमिली या फिर आपका रिलेशनशिप आपके पार्टनर के साथ कोई एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप हो सकता है। तो रिश्ता आपका कोई भी हो सकता है। अच्छा, राशियाँ बता देती हूँ मैं, देन उसके बाद डिफाइन करूँगी, ठीक है। चलो, तो राशियाँ यहाँ पर जो नज़र आ रही हैं मुझे, एरीज सबसे पहले नज़र आ रही है, स्कॉर्पियो भी नज़र आ रही है, वर्गो कुंभ राशि, कन्या तुला, टॉरस मकर, लिब्रा, जेमिनी, लियो, कैंसर दोनों नज़र आ रही हैं भाई, एंड सजिटेरियस ऑल्सो। तो ये राशियाँ नज़र आ रही हैं और लेटर्स लेटर्स एल नज़र आ रहा है, L and E N A N S R P Q, ठीक है, बी, ठीक है, बी, वी नज़र आ रहा है, बी है ना, नॉट वी, विक्ट्री वाला नहीं, आज मुझे वी बर्ड वाला जो होता है ना वो भी नज़र आ रहा है अल्फ़ाबेट, ठीक है। एन मैंने बता दिया है, दोबारा से दिखाया, सुन लीजिए। एस आर भी है, एस और ए, एन और ए। चले तो ये लेटर्स और राशियाँ मैंने आपको बता दी है। दो कार्ड से डिफाइन कर लेते हैं आगे क्या होगा एंड क्या क्या कहते हैं टैरो कार्ड, है ना। दो कार्ड से देख लेते हैं। चलिए देखते हैं क्या निकलते हैं टैरो कार्ड। जो ये कार्ड है इनके बेस पर क्या कार्ड निकल कर आते हैं, प्लीज़ गाइड करें एंजल्स। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी, क्योंकि देखिए मैं इसलिए बोलती हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग कंप्लेंट करते हैं, मैम मैंने सब्सक्राइब कर रखा है बट आपकी रीडिंग का नोटिफिकेशन नहीं आता है, डेली कंप्लेंट आ रही है। तो भाई जब तक आप बेल आइकन को नहीं प्रेस करेंगे कैसे नोटिफिकेशन आएगा। मैं तो यहाँ पर रीडिंग करती हूँ, विद इन अ सेकेंड में इसको अपलोड करती हूँ और आपके पास पहुँच जाती है। तो आप अगर सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन नहीं ऑन करेंगे तो कैसे आएगा, आपकी रीडिंग रह जाएगी। मैं तो आपके लिए कर रही हूँ रीडिंग, लेकिन आप, आप तो देख पाए ना, तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब तो कर रहे हो आप, ठीक है, लेकिन आपको बेल आइकन को भी तो प्रेस करना होगा, घंटे के बटन को। इस चीज़ को सब लोग जानते हैं बट कुछ नहीं जानते हैं, तो मैं उनके लिए बोल रही हूँ इस चीज़ को। ओके, क्योंकि मैं तो विद इन अ सेकेंड अपलोड करती हूँ ताकि बिल्कुल एनर्जीज आगे पीछे ना हो, एकदम कर देती हूँ फटाफट से अपलोड। तो यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स है और यहाँ पर फाइव ऑफ सोर्ड्स है। तो अब मैं आपको जो क्लियर एनर्जीज हो रही है वो यहाँ पर यही है कि भाई आपके पार्टनर को आपके लाइफ में लौट कर आना है, वो आपके लाइफ में रहेंगे, आपके साथ अपना जीवन जो है वो पूरा बिताएंगे, फ्यूचर उनका आपके साथ होगा। इसके लिए उन्हें थर्ड पार्टी को छोड़ना पड़े तो छोड़ना पड़े, वो अब कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, उन्हें आपका प्यार पाना है। थ्री ऑफ कप्स है जो कि यहाँ पर आपके प्यार को, उनके प्यार को बता रहा है और पूरी तरीके से लाइक सेलिब्रेशन का कार्ड है आपके फ्यूचर के लिए। तो फ्यूचर में जो एनर्जीज बन रही है वो आपके रिश्ते की बहुत ही खूबसूरत एनर्जीज बन रही है। फ्यूचर card reading है, आज मैंने फ्यूचर रीडिंग की है, आप ये समझ लीजिएगा। और पर्सनली तौर पर अगर आप अपना फ्यूचर दिखवाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप दिखवा सकते हैं टैरो कार्ड में। लेकिन यहाँ पर जो फ्यूचर की कार्ड आया हुआ है, फ्यूचर में सेलिब्रेशन है आपके पर्सन के साथ, मतलब आप पूरी तरीके से कंप्लीट रिलेशनशिप में हैं, कंप्लीट आपका रिश्ता है आपके पार्टनर के साथ, एक पूरी तरीके से एक सुखद आपका लव लाइफ है। मतलब अटकी हुई जो स्टक एनर्जीज है वो पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगी एंड आपके पार्टनर के साथ आपका बहुत ही खूबसूरत एक ब्यूटीफुल रिलेशनशिप यहाँ पर नज़र आ रहा है फ्यूचर में। फ्यूचर में मैरिज, स्टेबिलिटी एंड आप लोग साथ साथ दिखाई दे रहे हो मुझे according to card. So dear guys, I hope so connect की होगी मेरी ये टैरो card reading. कितना रेजोनेट कर पाते हो आप मेरी tarot card reading को, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। एंड पर्सनली आपको पता ही है, नंबर वीडियो पर है, अगर आप बुक करना चाहते हैं अपनी tarot card reading को तो आप बिल्कुल बुक कर सकते हैं अपनी tarot card reading को। And take care, bye bye.